चंडिगड पुलिस वैसे ही बहुत सारी सुविधाओं से लैस है पर इस कैटेगरी में अब एक और नाम जोड़ गया है वो है फॉरंसिक मोबाइल वैन का आपको दिखा दें मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि यहां पर कई चीजे जो हैं वो चंडिगड पुलिस में जो हैं वो आई हैं चाहे यह वरुन वाहन हो या इसके बाद कवच की हम लोग बात करें यह नई गाडियां जो हैं वो चंडिगड पुलिस को अब दी गई है ताकि किसी तरह कि अगर कोई परिशानी आती है चंडिगड में किसी तरह कोई प्रोग्राम होता है और वहां पर अगर के जरूरत पड़ती है तो यह उन्हें मिले जैसे कि हमने आपको वरुन दिखाया कवच दिखाया तो इसके बाद एक और फोरेंसिक इंवेस्टिगेशन वैंड जो है उसको आज फ्लैग ऑफ किया गया है चंडिगड के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित की तरफ से आपक जो है काफी समय इसमें लैब में लग जाता था पर अब जो यह मोबाइल वैन रहने वाली है और इसको लेकर के बताया जा रहा है कि इसमें 14 जो किट्स हैं वो रहेंगी और बहुत सारी जो टीमें हैं उनकी जरूरत नहीं पड़ेगी और जो भी वार्दात के समय वहां पर कोई अगर सबूत मिलता है तो उसका यहां पर यानि की मोबाइल वैन में ही उसे रख करके उसके उपर काम किया जा सकेगा पता लगाया जा सकेगा और जल्द से जल्द जो है केस सुलझाने का प्रयास किया जाएगा इससे काफी जो समय है वो भी बचेगा केस सुलझाने मे ये जो वैन है आज फ्लैक आफ की गई है और चेंडिगाड पुलिस को दी गई है जाहिर तोर पर चेंडिगाड पुलिस वैसे ही बहुत स्मार्ट मानी जाती है तो यहाँ पर बहुत सारी सुवधाई ने पहले भी मिली है एक और नया गैजट जो है वो अब इसमें जुड़ वैन है ये भी चेंडिगाड को मुलिसर जाहिर तोर पर ये जो वैन है जरूर कहीं न कहीं चेंडिगाड के लोगों के लिए फायदेमन साबित होगी वीडियो जानलिस्ट ललित के साथ खबरे अभी तक के लिए चेंडिगाड से हरसम रत